durg निगम की अनदेखी और लापरवाही के चलते निगम मद से करोड़ों खर्च कर बनाया गया गंजपारा कॉम्प्लेक्स अब बदहाली की भेंट चढ़ रहा है। जिन दुकानदारों ने यहां दुकान लेने करीब डेढ़ साल से अपना लाखों रुपया फंसाकर निगम का चक्कर काट रहे हैं।
durg के गंजपारा स्थित नवनिर्मित बने कॉम्प्लेक्स का इन दिनों बुरा हाल है। आपको बता दें कि इस कॉम्प्लेक्स निर्माण से पहले durg निगम ने बिना नजूल विभाग की मंजूरी से कॉम्प्लेक्स निर्माण कराया था। साथ ही जिन व्यापारियों ने यहां दुकान लेने अपना लाखों रुपया फंसाया, जिसे मिली जानकारी के अनुसार 15 से 20 व्यापारियों ने करीब एक लाख से अधिक राशि पिछले डेढ़ साल से फंसा रखा है और वे अपनी दुकान आवंटन को लेकर निगम कार्यालय का चक्कर लगा रहे हैं। गौरतलब है कि शहर के सबसे व्यस्त मार्ग पर बने यह कॉम्प्लेक्स विवादों की भेंट चढ़ते नजर आ रहा है। साथ ही निगम के अधिकारी भी उन दुकानदारों को इसकी फाइल कभी नजूल विभाग को तो कभी कलेक्टर के द्वार पहुंचाए जाने का हवाला देते रहते हैं और दुकान के लिए लोगों को सिर्फ निगम का चक्कर लगवाने के लिए मजबूर करते हैं। आपको बता दें कि इस कॉम्प्लेक्स में सिर्फ अभी सी मार्ट की दुकान संचालित है, जिसका पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल से आनन फानन में उद्घाटन कराया गया था। बता दें, सभी दुकानें असामाजिक तत्वों द्वारा इस्तेमाल किए जाने से व्यर्थ ही खराब होकर करोड़ रुपए से बना यह कॉम्प्लेक्स durg निगम की उदासीनता की लापरवाही की भेंट चढ़ रहा है। अब देखना होगा इस दिशा में durg निगम किस तरह से पहल कर दुकान आवंटन की प्रक्रिया शुरू करवाता है। साथ ही निगम मद से करोड़ों के खर्च में बने कॉम्प्लेक्स को सजाकर संवारता है। ACN news के लिए durg से नसीम फारूकी की report.